पहले क्योंकि आज जन्माश्टमी है एक बड़ा हिंदूओं का पर्व और धूम धाम से हर साल इसे मनाया ज़रूर जाता है लेकिन इस बार लेकिन इस बार थोड़ा सा जो माहौल है बदला हुआ है कोरूना की वज़ा से स्वीरे आप मतुरा से देख रहे हैं मतुरा में आप देख सकते हैं किस तरह से कानहा को यहाँ पर उनका विशेक किया जा रहा है पंच तत्व से यह उनका विशेक किया जा रहा है जिसने जल, घी, शकर, दूद, यह तमाम चीज़े शामिल की जाते हैं और इसे के साथ कानहा की आगमन की तयारी होते हैं मतुरा की किसमेरे आप देख रहे हैं यह देख सकते हैं मंदिर में आम जनता के लिए इस बार दर्शन नहीं किये जा रहे मंदिर के कपाट आम जनता के लिए बंद जरूर है लेकिन मंदिरों के अंदर का महौल उसी तरह किश्न नैं दूपा हुआ है और उसी तरह तैयारियां की गई है सजावट जिस तरह से हर करस्फ न जनमाश्प het जाती है उसी तरह की तैयारियां हैं उसी तरह से राधा और प्रिश्न को Sजाया गया है उनकी पोशाके बाहर से मनगवाई जाती है फूल जो है विदेशों से लाए जाते हैं इनका श्रिंधार किया जाता है और हर पूजा से पहले एक विशेश आरती होती है और उस विशेश आरती से पहले राधा और कृष्ण का श्रिंधार किया जाता है 108 बेंजनों का भोग लगाया जाता है और फिर वो प्रसाद उनके तमाम भक्तों में बाता जाता है लेकिन कुरोना को देखते हुए सभी जो मंदिर हैं आज बंध हैं तमाम बड़े मंदिरों में पूजा अचना जरूर होगी लेकिन आम जनता के लिए यानि भक्तों के लिए आज उन मंदिरों में कदम रखना मुश्किल होगा यह आप देख सकते हैं फूनों से किस तरहा से मंदिर को सजाया क्या है हर साल इसे तरहा जो है तस्वीर नजर आती है लेकिन इस बार वो भक्त में महौल कम देख ला है क्योंकि लाखों लोगों की भीड यहां नहीं दिख लए जो श्रीकृष्ण के नारे लगाते हुए उनके दर्शन करते हैं यह तस्वीरे आप देख रहे हैं दिल्ली के स्पॉन पैंपूल की स्पॉन मंदिर की तस्मीर है यहां आप देख सकते हैं कि इस तरह से यहां राधा और प्रिश्म को आजन पर स्रिंधार किया गया है नीले और पीले रंगी को शाक उन्हें आज पहनाई गई है फूलों से उनका दर्बार सजाया गया है यह सुभा की मंगल आर्थी की तस्वीरे आप देख रहे हैं जो स पीन सो लोगों को ही हैं एंटरी करने की जासत दी गई थी और आज दिन भर जो प्रोग्राम आज रहेगा अगर दिली के स्कॉन टैंपल की बात करते हैं क्योंकि हर साल राज्य की मंत्री पुलिस कमिशनर यहां पहुशते हैं दर्शन करने के लिए तो इसी तरह का प्रोग प्रिशासन के तरफ से वस्थाएं भी की गई है कि यह देख सकते हैं जब मंगल आर्ती खत्म होने के बाद किये तस्वीरे हैं मंदिर के जो कपाठ है वो बंद कर दिये गए थे और उसके बाद उनके तमाम भक्त यहां मौजूद थे प्रसाद का इंतिजार कर रहे थे आम जनता आपको यहां पर नहीं दिखेगी ये वहीं सब लोग हैं जो मंदिर प्रिशासन से जुड़े हुए हैं आम तौर पर कृष्णा मंदिरों में पैर रखने की जगा नहीं मिलती है लेकिन इस बार सब सुनसान है मंदिरों में धोल मंजीरों की आवाजें आज नहीं सुनाई दे रही, उनके भक्त आज दिखाई नहीं दे रहे, ये देखिए सजावट पूरी की गई है, फूलों से पूरे मंदिर को सजाया जाता है हर साल, सजावट की जाती है, विशेश जो है मालाएं बनाई जाती है, विशेश पोशा के राज्य की बाहर से ओर्डर की ज आते हैं और देश विदेश से ही बड़ी संख्या में लोग लाखों की संख्या में यहां पर पहुंचते हैं